हेलो दोस्तों, नमस्कार। चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। आइए जानते हैं रक्षाबंधन के लिए कौन सा दिन शुभ होगा, किस तारीख को मनाई जाएगी राखी 2023 में। रक्षाबंधन हर साल श्रावण मास की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है। इस बार पूर्णिमा को दो दिन तक रहेगी। हिंदू पंचांग के आधार पर ज्योति बिंदिया डॉक्टर गिल ने बताया कि इस बार पूर्णिमा तिथि 30 अगस्त बुधवार की शाम को पूरा शुरू होकर अगले दिन 31 अगस्त तक रहेगी। इसकी वजह से इस बार रक्षा पर्व दो दिवस तक मनाया जा सकेगा। रक्षाबंधन पर्व पर शुभ मुहूर्त देखकर ही भाई की कलाई पर राखी बांधी जाती है। साथ ही इस पर्व पर राजस्थानी और मारवाड़ी समुदायों में अपने भाई की पत्नी की चूड़ी पर लूमा राखी बांधने की प्रथा भी प्रचलित है। इस बार रक्षाबंधन पर भद्रा भी रहेगा। ऐसे में शुभ मुहूर्त में राखी बांधना और भी जरूरी हो जाता है। यह भद्रा काल जानते हैं। मान्यता के अनुसार भद्रा शनि देव के बहन का नाम है, जो भगवान सूर्य और माता छाया की संतान है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार भद्रा का जन्म दैत्यों के विनाश के लिए हुआ था। ऐसा माना जाता है कि रावण को उनकी बहन ने भद्रा काल में राखी बांधी थी, जिसकी वजह से रावण का अंत भगवान राम के हाथों हुआ था। इसीलिए किसी भी शुभ काम को करते समय इस बात का खास ख्याल रखना चाहिए कि भद्रा काल का ना चल रहा हो। आपके लिए शुभ मुहूर्त है 30 अगस्त। शास्त्रों के अनुसार रक्षाबंधन के दिन दोपहर में राखी बांधना सबसे शुभ माना जाता है, लेकिन इस साल 30 अगस्त को सुबह से रात तक भद्रा रहेगा। ऐसे में जो लोग राखी रात को बांधना चाहते हैं वह रात नौ बज के तीन मिनट के बाद रक्षाबंधन का पर्व मना सकते हैं और राखी का मजा ले सकते हैं। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।